हेलो दोस्तों, KLD CLASSES में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे आधार कार्ड के 10 वर्ष पूरे होने के अवसर पर पिछले 10 सालों में कितना अधिक नुकसान हुआ, इस पे हम इस वीडियो के माध्यम से विस्तार से बात करेंगे। आधार कार्ड के शुरू हुए आज 10 वर्ष पूरे हो गए। इस बीच इसको लेकर कई तरह से सरकार ने पेश किया, चाहे वो कांग्रेस की सरकार हो या पिछले छः सालों से बीजेपी की सरकार केंद्र में रही है। हमेशा आधार कार्ड को लेकर फ़ायदा ही बताया गया कि आधार कार्ड जब से देश में लागू किया गया है तब से फ़ायदा ही उठाया गया है। जब इसे लाया गया था तो जनता के सामने गरीबी दूर करने का जादुई छड़ी आधार कार्ड को बनाया गया था। सरकार ने दावा किया कि मनरेगा हुआ, जन वितरण प्रणाली या जो सरकार के माध्यम से जो कल्याणकारी योजनाएं शुरू की जाती है उसमें जो भ्रष्टाचार हुआ था उसको जड़ से ख़त्म करने में सहायता मिली है, उसमें मदद मिली है। लेकिन पिछले दस वर्षों में कितने बूढ़े और गरीब अपने अधिकारों से वंचित हुए हैं, वह सबसे बड़ा चिंता का कारण बना है या वह सबसे बड़ा चिंता का विषय। तो इस वीडियो में मैं कुछ आपको घटनाओं के बारे में विशेष प्रकार से जो घटनाएं घटित हुई हैं आधार कार्ड के आने के बाद, उसको मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा कि जिसके माध्यम से आपको समझ में आएगा कि आधार कार्ड होते हुए भी आधार कार्ड आने के बाद कितनी जनता को परेशानी हुई। सबसे पहली घटना ये है कि रूपलाल मरांडी, जिनकी मौत केवल इस कारण हो गई, दो महीने तक लगातार पास मशीन, आप यहाँ पे इमेज देख सकते हैं, ये आपका है आधार पास, जो इस तरह से मशीन होता है, उनकी अंगुली के निशान नहीं पहचानने से इस कारण से उन्हें राशन नहीं मिला। आप देखते होंगे कि जो राशन जो ठेकेदार होते हैं वहाँ पे जाते होंगे तो वहाँ पे वो लगाए रखते हैं, इस तरह से मशीन में बायोमेट्रिक वाला लगाए रखते हैं। जब वो आपको लेना होता है राशन उस पर लगाइए, अगर आपका पहचान में इस तरह से होता है, एक्सेप्ट करता है, तभी आपको राशन मिलता है। या आप बैंक पे जाते होंगे, इस तरह से जो छोटे छोटे ग्राहक सेवा केंद्र बने होते हैं वहाँ पे भी आप बिना अंगूठा लगाए पैसा नहीं निकाल पाते। तो जिन व्यक्तियों का या जिनका वहाँ पे अंगूठा पास नहीं होता है उनको राशन या बैंक से पैसा नहीं मिलता। इसी तरह से रूपलाल मरांडी जी का बस यही सबसे बड़ी समस्या थी, उनके मौत का सबसे बड़ा कारण यही बताया गया था कि उनको दो महीने तक राशन नहीं दिया गया क्योंकि उनके अंगूठे उनकी अंगुली के निशान को नहीं पहचान पाई। इसके कारण से जो दुकानदार था, जो ठेकेदार था, उसने राशन नहीं दिया और उनकी मौत हो गई। आधार कार्ड आने से भ्रष्टाचार के कई नई नई दरवाजे खुले, जहां मशीन अंगूठा पहचान भी लेती है, डीलर गुमराह कर देते हैं कि वह तो फेल हो गई, मशीन ही फेल हो गया, या आपका अंगूठा ये गलत हो गया, आपको ये लगाना चाहिए था। अब कुछ लोगों की ऐसी है जो अंगूठा पहचान होने के बाद यहाँ पे गड़बड़ हो रही है। मशीन ने इतवारिया देवी, एक इतवारिया देवी हैं, अंगूठा पहचान लिया लेकिन डीलर ने राशन देने से साफ मना कर दिया, जिसके कारण से उनकी मौत हो गई। वहीं सरकार ने बड़े बड़े सम्मेलन या किसी भी चुनाव में जब वो उस तरह से भाषण देते हैं, वो हमेशा कहते हैं कि आधार कार्ड आने से सरकार को सबसे अधिक लाभ हुआ, जो भ्रष्टाचार है उसको दूर किया गया है, सरकारी खजाना अब भर रहा है, फर्जी जो पेंशन धारक थे, सामाजिक जो सुरक्षा प्रदान की जा रही थी उसमें जो फर्जी हो रहा था वो सब खत्म हुआ। लेकिन सही तो ये है कि कई लोग जीवित रहने के बाद भी उनका इस तरह से लिस्ट से नाम काट दिया गया है। तो क्या ये सरकार इसे ही सरकार उपलब्धियाँ बता रही है? ये भी कहा गया है कि लंबी प्रक्रिया होने के कारण से जब से आधार कार्ड आया है तो आपको पेंशन लेना हो तो ये आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा, वो करना होगा, आपको बैंक खाता खुलाना होगा, तभी ये कोई भी आपको इस तरह से आपको सरकारी योजनाएं का लाभ लेना होगा तो आपको ये जैसे आप देख लीजिए कि और जो सब्सिडी होता है, गैस की गैस सब्सिडी होता है, उसको लेने के लिए आपको इतने डॉक्यूमेंट आपको जमा करना होता है। तो इस तरह से लंबी प्रक्रिया होने के कारण कई लोगों ने इस योजनाओं का लाभ न लेना और अन्य सरकारी सहायता प्राप्त योजनाओं में आधार न जोड़ने के कारण लाभ से वंचित कर देना सरकार के माध्यम से। क्या सरकार इन्हें ही अपनी उपलब्धियाँ बता रही है? जो सरकार आज करे, चाहे वो केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार, वो करिए कि आधार कार्ड आने से सरकारी जो खजाना है वो भर चुका है। जो भ्रष्टाचार होता होता था या दलाल होते थे, उनके कारण से वो जो योजनाएँ होती थी, योजनाओं का लाभ गरीब जनता को नहीं मिल पाता था। लेकिन सही बात तो ये है कि लोगों को, जो जीवित लोग हैं, उनका ही लिस्ट से नाम काट कर सरकार उन्हें उपलब्धियाँ बता रही है। तो आप इसे उपलब्धियाँ मानेंगे या इस तरह से आधार कार्ड के जो आने के बाद से क्या इन्हें कमी मानेंगे? सिमडेगा की 11 साल की संतोषी की मौत के पीछे का कारण मात्र ये था कि उसकी मां ने, कोयली देवी ने उसका नाम राशन कार्ड में नहीं जुड़वा पाई और उसके हिस्से का जो राशन है वो नहीं मिल पाया। आज के समय में ये है कि आपके परिवार में अगर दो लोग हैं तो आपको दो लोगों का ही हिस्सा राशन मिलेगा, पाँच लोग हैं तो पाँच लोगों का, जितने लोगों का राशन कार्ड में नाम होगा उतने ही लोगों का हिस्सा मिलता है। तो इस तरह से सिमडेगा की ग्यारह वर्ष की संतोषी की मौत का पीछे का कारण मात्र यही था कि उसकी माँ कोयली देवी ने उसका नाम राशन कार्ड में नहीं जुड़वा पाई। इसके कारण से जो राशन कार्ड वाले जो ठेकेदार उन्होंने राशन नहीं दिया, जिसके कारण से संतोषी की मौत हो गई। झारखंड के पूर्व सीएम रघुवर दास ने इस तरह की बचत को सरकार की सबसे बड़ी उपलब्धि बताई है कि इस तरह से आप बताइए, जो लोग जीवित हैं उनके नाम काट के उनको इस तरह से जो हिस्से का भोजन या जो सरकारी योजनाएं का लाभ देना चाहिए, जो सरकारी इस तरह कल्याणकारी योजनाएं हैं उसको वंचित करके आप उसे उपलब्धियां गिना रहे हैं। वहीं आधार कार्ड आने के बाद सबसे अधिक परेशान अगर देखा जाए तो मध्यम वर्ग के लोग हुए हैं। मध्यम वर्ग की समस्या से सबसे अधिक परेशान है। बच्चों का स्कूल में प्रवेश, पीएफ जो प्रोविजन फंड होता है, गैस सिलेंडर की सब्सिडी, सरकारी पेंशन व अन्य स्थानों पर आधार कार्ड मांगा जा रहा है। हर जगह तो लगभग एक तरह से अनिवार्य रूप कर दिया गया है। उधर तो बात चल रही थी एक साल पहले कि आधार कार्ड को अनिवार्य, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इसे आधार, आधार कार्ड को अनिवार्य नहीं किया जाएगा। लेकिन नाम की स्पेलिंग, अभी ये, अब ये जो मध्यम वर्ग है ये किस तरह से आधार कार्ड को लेकर परेशान है, चाहे वो किसी के इस नाम में स्पेलिंग गलत हो, जन्म तिथि गलत हो, पता इत्यादि में सुधार कराने के चक्कर में वो आज इस तरह से इस ऑफिस में उस ऑफिस में आज ये बढ़ चुकी है कि जो आधार कार्ड सेंटर हुआ करते थे उसको भी बंद कर दिया गया है। अब कुछ गिने चुने जो बैंक है वहीं पे आधार कार्ड का संशोधन इस तरह से किया जाता है, जिसके कारण से जो मध्यम वर्ग के लोग हैं वो सबसे अधिक आधार कार्ड से परेशान हैं। आधार कार्ड NPR का और NRC का जुड़वा भाई कहा जाता है। जब लाया गया था तभी ये कहा गया था, 2011 में ही कहा गया था कि जो आधार कार्ड है वो NPR व NRC का जुड़वा भाई है। सरकार ने जब आधार कार्ड को लाया था तब उन्होंने पहले ही बता दिया था कि आधार कार्ड और NPR दोनों का मकसद एक ही है, देश में रह रहे आम लोगों की एक विशेष सूची बनाई जाए, चाहे वो केंद्र सरकार इस समय प्रेजेंट टाइम में बीजेपी हो या कांग्रेस की सरकार जब भी रही है, उन्होंने यही कहा कि आधार कार्ड और NPR दोनों का मकसद एक ही, इसके माध्यम से बस ये देखा जाएगा कि देश में आप कितने साल से रह रहे हैं, कितने लोग हैं, आपकी एज क्या है, आप कहाँ पे रहते हैं। इस तरह से ये डाटा इकट्ठा करने के लिए ही आधार कार्ड और NPR की बात की जा रही है। NPR भी कांग्रेस के शासन में आया था और आधार कार्ड भी इन्हीं के शासनकाल में आया था।
कई विशेषज्ञों ने यह भी बताया कि NPR और आधार कार्ड में बस अंतर थोड़ा सा ही है। जहां आपका NPR जनगणना जिसे कह सकते हैं वह गृह मंत्रालय के अधीन शुरू किया गया, वहीं आधार कार्ड की जिम्मेदारी योजना आयोग, जिसे हम पहले योजना आयोग के नाम से जानते थे, 2015 के बाद से इसे हम नीति आयोग के नाम से जानते हैं। तो जो आधार कार्ड बनाने की जिम्मेदारी दी गई है ये आपकी संस्था है UIDAI, इसे ही हम ये इस तरह से इसके माध्यम से ही आधार कार्ड जारी किया जाता है। तो इन दोनों में बस ये संस्था का ही अंतर है कि एक, एक गृह मंत्रालय के अधीन कार्य करता है, एक आपका योजना आयोग या नीति आयोग के अंतर्गत काम करता है। आधार कार्ड का संचालन, यहाँ पे देख सकते हैं कि सबसे बड़ी बात ये कही गई है कि आधार कार्ड का संचालन निजी ठेकेदारों व सरकारी कुछ जो सबसे अधिक जो हिस्सा है वो निजी ठेकेदारों के माध्यम से इसका संचालन किया जाता है कि आपको जारी करना आधार कार्ड कहाँ पे बनाना है, कहाँ पे कैंप लगाना है, कौन से डॉक्यूमेंट लोगों से मांगना है, कौन से जैसे अंगुली के निशान लेना होगा, ये सब जो जिम्मेदारी है ये ठेकेदार जो प्राइवेट ठेकेदार हैं, जो निजी ठेकेदार हैं, उनके माध्यम से ये कार्य कराया जाता है। तो आप समझ सकते हैं कि आज के समय में, आज दुनिया में कोई भी ऐसी देश नहीं है जहां पे डाटा जो लीकेज की समस्या ना होती। ऐसे में भारत में अगर ऐसा जो आधार कार्ड बनाने की जो जिम्मेदारी दी गई है वो प्राइवेट सेक्टर को दिया गया है, निजी ठेकेदारों को दिया गया है, तो आपका डाटा कितना सुरक्षित है यह आप अंदाज़ा भी लगा सकते हैं। कहा यह भी गया है कि कई बार डाटा की सुरक्षा को लेकर गृह मंत्रालय व आधार कार्ड के UIDAI के मध्य तनाव भी हो चुका है। जब केंद्र सरकार में कांग्रेस की सरकार थी तब भी इसको लेकर विवाद हुआ था। उस समय पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने इसको सुलझाया था और 2015 के बाद भी ऐसे जो तनाव शुरू हो चुके हैं गृह मंत्रालय और UIDAI के मध्य। 2012 की बात है, 2012 में दिल्ली की सीएम शीला दीक्षित ने राजस्व विभाग की सेवाओं के लिए आधार कार्ड अनिवार्य कर दिया। सबसे बड़ी बात जो ये है कि NPR वाली जो संस्था है, NPR जो संस्था है जो NPR करेगी या जनगणना जो निकालेगी, वह जो सॉफ्टवेयर यूज करती है वही वही सॉफ्टवेयर आधार कार्ड UIDAI संस्था भी वही सॉफ्टवेयर यूज करती है। तो इस तरह से कई विशेषज्ञों ने इस तरह से बताया है कि अगर आपने NPR में या जनगणना में आपने अपना नाम इंटर कराया है तो आप समझिए कि आपका आधार कार्ड में जुड़ चुका है, और अगर आपने आधार कार्ड आपके पास है तो समझिए कि आपका NPR भी हो चुका है। इसका मतलब कि आपका जनगणना हो चुका, आप कहाँ के हैं, आपकी एज कहाँ पे कितने, आपकी एज क्या है, आप इस तरह से आपके सारे चीज़ों के बारे में डाटा सरकार एक साथ दो काम कर लेती है। इसीलिए कहा गया है कि आप ये मत सोचिए कि NPR आएगा आएगा, ऐसा नहीं, NPR आ चुका है, लागू हो चुका, वो कांग्रेस की सरकार में ही लागू हो चुका था। बस उसमें कुछ केंद्र सरकार प्रेजेंट टाइम में कुछ अलग संशोधित करके कुछ अलग जो आपके प्रश्न है वो उससे पूछेगी और आपके और अधिक जानकारी मांगने की कोशिश करेगी। तो इसीलिए कहा गया है कि आधार कार्ड आधार कार्ड जो है वो NPR व NRC का जुड़वा भाई है। आप कितना भी बचने की कोशिश करिए कि हम अपने डाटा को सुरक्षित करेंगे, आप यहाँ पे अपने सारा जो डॉक्यूमेंट है उसको सुरक्षित करेंगे, लेकिन आप जितना सुरक्षित होने की कोशिश कर रहे हैं आप आपका डाटा उतना ही अधिक लीकेज हो रहा है। आप उतना ही कह सकते हैं कि सरकार के कब्जे में होने की कोशिश कर रहे हैं।
आधार कार्ड ने हमें पिछले 10 वर्षों में पूरे देश को सिखा दिया कि कैसे कागजों के बीच में फंसकर आप सरकारी व अपने निजी लाभों से वंचित रह सकते हैं। कल्याणकारी योजनाओं में भ्रष्टाचार केवल कुछ ही गिने चुने लोग ही करते। कहा यह भी जाता है, सरकार भी इसे मानती है कि जो कल्याणकारी सरकार के माध्यम से, चाहे वो मनरेगा हो या जो सब्सिडी गैस सिलेंडर वाली दी जाती है, उसमें भ्रष्टाचार सिर्फ कुछ गिने चुने वो भी जिनको सरकारी इस तरह से होता है ना कि सरकार का अधिकार या सरकार की ओर से सुरक्षा प्रदान होता है, वही लोग ये भ्रष्टाचार करते हैं। लेकिन जब सरकार दंडित करती है तो किसको करती है? ग्रामीण क्षेत्र के कमजोर लोग, वह जो गरीब लोग होते हैं, उनको सबसे अधिक इस तरह से परेशानी उठाना पड़ता है, चाहे कोई भी नियम बनाया जाए। कई विशेषज्ञों ने यह भी बताया कि सरकार के पास वर्तमान में 119, समझिएगा 119 करोड़ लोगों के रिकॉर्ड सरकार के पास इस समय प्रेजेंट टाइम में है, चाहे वो आधार कार्ड के माध्यम से, NPR के माध्यम से, वोटर लिस्ट के माध्यम से, हर प्रकार से 119 करोड़ लोगों का रिकॉर्ड सरकार के पास प्रेजेंट टाइम में है। लेकिन ये डाटा कितना सुरक्षित है आप जानते भी होंगे। हर प्रकार से लीकेज की समस्या आ रही है, चाहे वो गूगल के माध्यम से, फेसबुक के माध्यम से, हर प्रकार से जो आपके डाटा है, आपके डाटा से खिलवाड़ किया जा रहा है। कहा यह भी गया है कि अगर आज लोगों को परेशान किया गया, चाहे वो NPR के माध्यम से, NRC के माध्यम से, जो भी समस्या आ रही है उसके माध्यम से अगर परेशान किया गया तो इससे देश की जनता को कम नुकसान होगा। इसके माध्यम से देश की जनता को कम नुकसान होगा, लेकिन जो देश है उसको सबसे अधिक नुकसान होने वाला। आज वैसे ही हम, चाहे वो चीन हो या अन्य देशों से, चाहे वो अमेरिका, हम उससे बहुत पीछे चल रहे हैं। उसकी तुलना में जो जीडीपी हमारी, आज आप तुलना कर सकते हैं कि इस समय प्रेजेंट टाइम में भारत की जीडीपी साढ़े चार परसेंट है, पहले नौ परसेंट हुआ था। और ऐसे समय में अगर हम इस तरह से मुद्दे को, जो संवेदनशील मुद्दे हैं, चाहे वो NRC हो, सीए, ऐसे मुद्दे को अगर हम लेकर देश में लाते हैं तो और हम आगे नहीं जाके हम और पीछे चले जाएंगे। इसीलिए कहा गया है आधार कार्ड NRC का टेलर है, पिक्चर तो अभी बाकी है। अभी आधार कार्ड का जो मेन मकसद था सरकार के माध्यम से लाने का, आधार कार्ड हम इसलिए लाएंगे, वो अभी तो आपने देखा नहीं। अभी तो ये पिछले 10 सालों में सिर्फ आपने आधार कार्ड का टेलर देखा है, पिक्चर अभी बाकी है। वो भी कहा गया है कि 2024 से पहले आप लोग पिक्चर भी देख लेंगे कि किस तरह से आधार कार्ड बनाया गया था और किस तरह से सरकार उसका यूज कर रही है। तो सबसे पहले एक क्वेश्चन भी इससे उठता है कि आधार कार्ड देश के लिए इतना ही जरूरी था तो सुप्रीम कोर्ट ने इसे अनिवार्य क्यों नहीं किया। वही केंद्र सरकार आधार कार्ड को अनिवार्य कराने के लिए, पूरे देश में लागू कराने के लिए सुप्रीम कोर्ट में भी गई। उसके लिए लंबा लगभग एक साल तक केस भी चला कि इसे अनिवार्य कर, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने अंत में यह फैसला दिया कि आधार कार्ड को अनिवार्य नहीं किया जा सकता, क्योंकि ये एक ही ऐसा डॉक्यूमेंट नहीं है कि जिसके माध्यम से जिसके पास आधार कार्ड होगा वो भारत का नागरिक होगा या उसे इस तरह से सरकारी योजना या कोई भी ऐसी योजना है उसको मिल सकती है। तो इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इसे अनिवार्य नहीं कर सकते। लेकिन आज जिस तरह से आधार कार्ड का यूज हो रहा है वो आने वाले समय में आपको इसका पूरी तरह से एक तरह से दिख, दिखना दिखाई देने लगेगा कि इसका मेन मकसद क्या था और क्या इसका मेन उद्देश्य था बनाने के लिए। तो ये थी हमारी आज की सबसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन कि आधार कार्ड के 10 साल हो चुके हैं, उसके बीच में कितनी समस्याएं हुई लोगों को, ये तो कम था और अधिक आसपास भी आप देख सकते हैं कि किस तरह से आधार कार्ड को लेकर लोग परेशान हैं, उनके एक अक्षर या इस तरह से एक अंक भी अगर गड़बड़ होता है तो उनको जो सरकारी योजनाएं होती हैं या उनका खुद का पैसा नहीं निकल पाता है बैंक के माध्यम से। तो ऐसे कई लोग हैं जो आधार कार्ड आने के बाद परेशान हुए। मैं ये नहीं कहता हूँ कि आधार कार्ड आने से जो फ़ायदे नहीं हुए, फ़ायदे बहुत हुए, लेकिन आपको सबसे अधिक देखना ये होगा कि आधार कार्ड आने से कोई भी योजनाएँ आती हैं तो उसका सबसे अधिक लोगों को नुकसान कितना हो रहा है, ये आकलन किया। ये नहीं कि कितने लोगों को फ़ायदा हो रहा है, वो तो फ़ायदा होगा ही क्योंकि योजनाएं तो लागू किया फ़ायदे के लिए, लेकिन उसका सही से अगर इंप्लीमेंट, अगर उसका सही से यूज़ नहीं होता है तो सबसे अधिक वही घातक भी बन सकता है। तो जिस तरह से ये आधार कार्ड घातक बना है, ये आगे अगर सुधार नहीं किया जाएगा तो अभी तो आपने कम देखा है नुकसान, आगे कितना नुकसान होगा इसका आप अंदाज़ा नहीं कर सकते, हम अंदाज़ा नहीं कर सकते हैं, सरकार भी अंदाज़ा नहीं कर सकती है। इसी प्रकार से बने रहिए, जैसे ही कोई इन्फॉर्मेशन आएगा मैं आपको जरूर सूचित करूंगा। इसी प्रकार से बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का KLD CLASSES की ओर से धन्यवाद।